सभी साथियों का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल access academy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ECCE Educator भर्ती से संबंधित आप सभी की कुछ महत्वपूर्ण क्वेरीज के बारे में। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे आवेदन फॉर्म link कब से होगा Activate, सेवायोजन पोर्टल आईडी बनाने में आने वाली समस्याओं का समाधान क्या है, कैसे बना सकते हैं आप अपनी आईडी, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। खासकर दो समस्याएं इसमें देखने को मिल रही हैं आईडी बनाते वक्त, यानी सेवायोजन पोर्टल पर जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो दो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पहली है जब आप आधार वेरिफिकेशन या डिटेल भरने के बाद सबमिट करते हैं पासवर्ड डालने के बाद में, तो वो फिर से बैक मार जाता है। दूसरा है जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे होते तो जब डीओबी भरते हैं तो वहां पर सिर्फ 2014 तक के ईयर ही शो हो रहे हैं, उसका समाधान क्या है। और एक और आपकी क्वेरीज है, फॉर्म भरने में सेवायोजन आईडी नई लगेगी या पुरानी। वहीं ECCE Educator भर्ती नोटिफिकेशन फेक है क्या, ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर आ रही हैं, उसके बारे में क्या जानकारी है, और आवेदन फॉर्म कहां से भरें और कितने जिलों से भर सकते हैं फॉर्म। इसके साथ साथ अन्य आप सभी की कुछ क्वेरीज हैं, उनको इस वीडियो के माध्यम से सॉर्ट आउट करेंगे। तो आप सभी लोग बस पेशेंस पूर्वक वीडियो में अंत तक बने रहे, सारे डाउट आपके स्वतः समाप्त हो जाएंगे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से महानिदेशक मैम की तरफ से एक विज्ञप्ति जारी करते हुए उत्तर प्रदेश के सभी कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर ECCE Educator भर्ती की विज्ञप्ति जारी की थी और तीस सितंबर, 30 सितंबर तक इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी करके जो चयनित कैंडिडेट हैं उनको नियुक्ति देने की बात कही गई थी उस विज्ञप्ति के माध्यम से। आप सभी को बता दें, लगातार इस भर्ती के बारे में हर पॉइंट को हम आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं। तो यहां पर आप सभी को बता दें, हमने जैसा कि बताया था हर एक पॉइंट पर हमारी नजर है भर्ती से संबंधित। और आप सभी को बता दें, आपकी भर्ती प्रक्रिया जिस एजेंसी के माध्यम से संपादित कराई जाएगी उस एजेंसी का चयन जो है जैम पोर्टल के माध्यम से चल रहा है। जैसे ही सभी जनपदों में भर्ती प्रक्रिया संपन्न, संपादित कराने वाली एजेंसी का चयन फाइनल रूप से हो जाएगा, तुरंत आप सभी के लिए आवेदन फॉर्म का link जो है वो ऑनलाइन मोड पर Activate कर दिया जाएगा और वहां पर जाकर के आप जो है फॉर्म भर पाएंगे। अब सबसे बड़ा प्रश्न है कि आवेदन फॉर्म का link कब से Activate होगा। तो दोस्तों, हमने कई बार आप सभी को ये जानकारी दी, फिर भी आज आप सभी को बता दें कि 10 सितंबर तक पूरे पूरे चांसेस हैं कि इस भर्ती की प्रक्रिया शुरू करने संबंधी यानी आपके ऑनलाइन आवेदन के लिए link जो है Activate कर दिया जाएगा और आप वहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। तो आप सभी को बता दें, ये बिल्कुल पक्का मानकर चलिए कि 10 सितंबर से आप सभी लोगों के ऑनलाइन आवेदन जो हैं वो भरने शुरू हो जाएंगे। उससे पहले जो संबंधित डॉक्यूमेंट्स आपके हैं, चाहे वो शैक्षिक डॉक्यूमेंट्स हों या तहसील से बनने वाले डॉक्यूमेंट्स हों, जिसमें आप सभी को हमने बताया है आपका जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र। कुछ साथियों का प्रश्न है, सर क्या आय प्रमाण पत्र भी लगता है? तो नहीं दोस्तों, बिल्कुल क्लियर है, यहाँ पर केवल आपका जाति और निवास प्रमाण पत्र ही लगेगा। जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र दोनों प्रमाण पत्र उन अभ्यर्थियों के लगेंगे जो आरक्षित कैटेगरी में आते हैं, जैसे ओबीसी, एससी और एसटी, और सामान्य वर्ग यानी यूआर अनरिजर्व कैटेगरी कैटेगरी के कैंडिडेट का केवल और केवल निवास प्रमाण पत्र ही लगेगा। वहीं यहाँ पर एक और प्रश्न आता है, क्या सर ईडब्ल्यूएस लगेगा? बिल्कुल दोस्तों लगेगा। जो भी भर्ती आती है उसमें रिजर्वेशन फॉलो किया जाता है और रिजर्वेशन फॉलो होगा और उसमें ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन भी फॉलो किया जाएगा और जो अभ्यर्थी एलिजिबल है ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के लिए वो अपना सर्टिफिकेट बना करके लगा सकते हैं भर्ती में। अब बात कर लेते हैं आगे की महत्वपूर्ण आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेरीज हैं उनके बारे में। दोस्तों सेवायोजन पोर्टल आईडी बनाने में इस समय हमारे सभी भाई बहनों को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। जैसे ही आप सेवायोजन पोर्टल पर जाते हैं और अपनी आईडी बनाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं तो सबसे पहले जब आप पूरा डाटा फिलअप करते हैं साइन अप करने के लिए, आधार वेरिफिकेशन के लिए, तो वहां पर जो है जैसे ही आप पासवर्ड और डालकर कंफर्म पासवर्ड करते हैं और फिर आगे प्रोसीड यानी सबमिट करने के लिए क्लिक करते हैं तो वो बैक मार जा रहा है और वही पेज खुल करके फिर से सामने आ जाता है। तो आप सभी साथियों को बता दें ये साइट की प्रॉब्लम है और सेवायोजन पोर्टल की जो साइट है हमेशा से हैंगिंग करती रहती है। इसको लेकर के आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये साइट बहुत जल्द ही सही कर दी जाएगी विभाग की तरफ से और जब आप सभी के ऑनलाइन आवेदन होंगे तब भी आप अपनी आईडी बना सकते हैं। जो प्रोसेस पिछली वीडियो में हमने बताया है उसी के तहत आप पूरा प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। उसके लॉगिन करने के बाद जो है आप अपने अन्य डिटेल्स को भी नौ पॉइंट के अंदर भरेंगे और वो जब आपकी क्लियर हो जाएगी उसके बाद केवल और केवल आपको फॉर्म में कुछ ही चीजें भर के आप कंप्लीट फॉर्म आपका उसी सेवायोजन पोर्टल आईडी की डिटेल से भर जाएगा, जो आपको फॉर्म भरने में आसानी करेगा। तो कुल मिलाकर के जो ये आईडी सेवायोजन आईडी बनाते समय साइट बैक मार रही है, ये साइट के इशू है और ये सभी के साथ हो रही है और इसको विभाग की तरफ से ही सही किया जाएगा, तभी ये सही होगा। हम लोग इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो इसके लिए आप सभी लोग ट्राई करते रहें दिन में एक से दो बार, और देर शाम को या देर रात को भी प्रयास कर सकते हैं अपनी आईडी जनरेट करने के लिए, यानी सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए। और एक बार आपका रजिस्ट्रेशन हो जाए उसके बाद लॉगिन करने के बाद आगे का जो प्रोसेस या आपकी डिटेलिंग भरनी है वो बहुत आसान है, वहां पर ऐसा कोई इशू नहीं आएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन करते समय जब हम डिटेल में अपनी डीओबी भरते हैं तो वहां पर जो है जन्म तिथि के लिए ईयर 2014 तक ही शो हो रहे हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दें इसके दो समाधान हैं। एक, या तो आप पहली बार में 2014 सिलेक्ट कर लें और उसके बाद फिर से उस पर क्लिक करें तो वो 2014 से 2004 फिर वहां शो होने लगेगा। फिर 2004 को क्लिक कर लें तो उसके बाद जब खोलेंगे तो 2004 से उन्नीस सौ चौरानवे शो होने लगेगा। इस तरीके से कर सकते हैं। और अगर ये प्रोसेस आप ना करें तो उस कॉलम में जहां पर आपको डीओबी भरनी है वहां पर मैनुअल रूप में आप अपनी डीओबी भर सकते हैं। जिस सन की अकॉर्डिंग आपकी डीओबी है वो वहां पर फिलअप कर दें, वो अपने आप ले लेगा, उसको लेकर के परेशान होने की जरूरत नहीं है। वहीं पे अगला प्रश्न आप सभी का निकलकर सामने आ रहा है कि सेवा योजन आईडी फॉर्म भरते समय नई लगेगी या पुरानी लगेगी। कुछ लोगों के द्वारा ये गुमराह किया जा रहा है भर्ती में आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को कि सेवा योजन आईडी जो आपकी है या जो आपने सेवा योजन पोर्टल पर अगर पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। तो आप सभी को बता दें दोस्तों, ये पूरी तरीके से फर्जी और अफवाह है, ऐसी कोई बात नहीं है। आपके पास अगर पुरानी आईडी है और आप उस आईडी के थ्रू ही फॉर्म भरना चाहते हैं तब भी भर सकते हैं। अगर आपके पास नई आईडी आपने बनाई है तब भी आप फॉर्म भर सकते हैं। दोनों प्रकार की आईडी चलेंगी। और अगर मान लीजिए अभी तक आपने आईडी नहीं बनाई है या रजिस्ट्रेशन करने में आपको सफलता नहीं मिली है तो आप जब फॉर्म भरेंगे तो वहां पर स्वतः आपको आईडी जनरेट करनी पड़ेगी और आईडी जनरेट करने के बाद ही आप फॉर्म भर पाएंगे। तो ये बिल्कुल अफवाह है, इस पर ध्यान ना दीजिए। आप किसी भी आईडी के थ्रू फॉर्म भर सकते हैं, चाहे नई हो या पुरानी हो। अगर ऐसा आपको कोई बता रहा कि पुरानी आईडी ही लगेगी तो वो आपको मिसलीड कर रहा है, वो सही जानकारी ना तो उसको है और ना ही वो आपको दे रहा है। हाँ, एक बात जरूर है कि अगर आपने पहले से सेवा योजन पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कर रखा है और आपके पास आईडी पासवर्ड है तो आपको नई आईडी पासवर्ड बनाने के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। और अगर आपने पहले से नहीं बना रखी है सेवा योजन पोर्टल आईडी या सेवा योजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है तो आपको नई आईडी बनानी पड़ेगी और उसके थ्रू भी आप फॉर्म भर पाएंगे, आवेदन कर पाएंगे। वहीं आप दोस्तों आप सभी को बता दें, सोशल मीडिया पर एक खबर और तेजी से वायरल हो रही कि उत्तर प्रदेश में जो दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर ECCE educator भर्ती का विज्ञापन निकला है वो पूरी तरीके से फेक और फर्जी है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, इस तरीके की खबरों पर आप सभी को ध्यान नहीं देना है। जो भी अभ्यर्थी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं और इस भर्ती में फॉर्म भरने के इच्छुक हैं वो अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट रखें। जैसे ही link Activate होगा आप सभी के आवेदन करने के लिए, तो आवेदन करने के कंप्लीट प्रोसेस के साथ आप सभी को चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। नोटिफिकेशन पूरी तरीके से रियल है और ये बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की महानिदेशक मैम की तरफ से जारी विज्ञप्ति के बिहाफ पर भर्ती हो रही है, तो इसमें फेंक वाली कोई भी संभावना आपके मन में नहीं होनी चाहिए। ये बिल्कुल अफवाह फैलाई जा रही सोशल मीडिया पर कि ये भर्ती फेंक है। अगर ऐसी अफवाह सोशल मीडिया पर फैलाई जाएगी तो बहुत सारे अभ्यर्थी इस भर्ती को इग्नोर करेंगे और इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं करेंगे और इससे जो फॉर्म अप्लाई करेगा उसका चयन सुनिश्चित हो जाएगा। तो इस तरीके से ये अफवाह फैलाई जा रही सोशल मीडिया पर कि ये भर्ती का नोटिफिकेशन पूरी तरीके से फेक है। दोस्तों ये पूरी तरीके से रियल है, फेक वाली इसमें कोई बात नहीं है और इस पे 30 सितंबर तक आप सभी को जो है भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट होती नजर आएगी। हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर फॉर्म भरने की डेट में जो शुरुआती डेट है यानी आवेदन शुरू करने की डेट है उसमें अगर डिले होता है तो अंतिम डेट भी आगे एक्सटेंड करी जा सकती है, लेकिन भर्ती फेंक नहीं, ये आप बिल्कुल कंफर्म मानकर चलें। अब बात आती है कि आवेदन फॉर्म कहाँ से भरें। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, इधर उधर की साइटों में आपको नहीं भागना है, आपको सीधे से सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से ही आउटसोर्सिंग और प्राइवेट जो नौकरियाँ हैं उनके बारे में जानकारी दी जाती है और वहीं से फॉर्म भराए जाते हैं। इसके साथ साथ सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से आप सभी सरकारी नौकरियों के फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। ये एक सरकारी विभागीय जो है पोर्टल है और यहाँ पर जो है आप सभी लोग सभी प्रकार की नौकरियों के फॉर्म भर सकते हैं। तो आपका जो ECCE Educator भर्ती का फॉर्म आएगा वो इसी पोर्टल पर आएगा, सेवायोजन पोर्टल पर आएगा और जिसका डायरेक्ट लिंक यानी सेवायोजन पोर्टल का डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपको दे रहे हैं। बाकी टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर लें, वहां पर भी हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन की पूरी डिटेल और सेवायोजन पोर्टल का लिंक जहां पर जाकर के आप फॉर्म को चेकआउट कर सकते हैं। तो आप सभी लोग अपने अपने मोबाइल से सेवायोजन पोर्टल खोल करके इस भर्ती के आवेदन शुरू करने की जो है डेट और नोटिफिकेशन को चेकआउट करते रहें। जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाए आप फॉर्म भरने की प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं। अब एक और प्रश्न साथियों की तरफ से पूछा जाता है कि सर क्या हम एक ही जिले में फॉर्म भर सकते हैं या कई जिलों में फॉर्म भर सकते हैं? तो दोस्तों जब आप सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से अप्लाई करेंगे तो आप किसी भी जिले के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं और पूरे उत्तर प्रदेश के किसी भी जिले में आप अपना चयन सुनिश्चित कर सकते हैं। तो ये प्रश्न कोई प्रश्न नहीं बनता है, आप किसी भी जिले में भर सकते हैं और कई जिलों में भी भर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आप सभी को बता दें, कई अभ्यर्थियों का प्रश्न आता है सर आवेदन की फीस कितनी होगी? तो दोस्तों इसकी जानकारी जब आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी तभी हमको हो पाएगी और सभी को हो पाएगी। फीस के बारे में अगर कोई रखी जाती है आयोग की या विभाग की तरफ से तो वो आपको पे करनी पड़ेगी। मोस्ट ऑफ द चांसेस यही है कि ये जो फॉर्म है फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, इसके लिए कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी पड़ेगी फॉर्म भरने के लिए। बाकी देखते हैं, जैसे ही आवेदन प्रक्रिया शुरू होती है आपको जानकारी दी जाएगी, जो भी डिटेलिंग होगी वो भी डिस्कस की जाएगी। फर्जी यूट्यूबरों से, फर्जी सोशल मीडिया के ज्ञानचंदों से बचें, सही जानकारी समय समय पर आपको इसी चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इस कंप्लीट भर्ती को हम कवर करेंगे और आप सभी तक सभी जानकारियों को पहुंचाएंगे। इसके लिए जो साथी अभी तक चैनल से नहीं जुड़े अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे और इस वीडियो को लाइक करते हुए सभी साथियों में शेयर कर दें। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।